Hello students, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम अपने यूट्यूब चैनल पे मैकेनिकल और जो उसकी अलाइड ब्रांचेज हैं उनके लिए जो अपने यूट्यूब चैनल पे हम वीडियोस लाते रहते हैं। तो जो बच्चे मैकेनिकल से डिप्लोमा कर रहे हैं या फिर पास आउट हो गए, या फिर जो बच्चे मैकेनिकल से या उसकी जो अलाइड ब्रांचेज हैं, अलाइड ब्रांचेज मतलब आपका production engineering, industrial engineering, automobile engineering और आपका मैकेनिकल मेंटेनेंस, आपका एयरोनॉटिक्स इंजीनियरिंग की जो स्टूडेंट्स हैं, ये सभी स्टूडेंट्स जो हैं हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और अपनी जो है एकेडमिक जो डिग्री की या डिप्लोमा की या फिर ए एम आई की जो प्रिपरेशन है सब्जेक्ट वाइज उसको हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू कर सकते हैं। या फिर जो बच्चे जो है कैंपस प्लेसमेंट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, on campus, off campus, campus placement की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो वो बच्चे जो है हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जो है जुड़ सकते हैं। इसके साथ साथ जो बच्चे गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, रिटन टेस्ट को लेकर के, टेक्निकल वाला जो पार्ट है उसको और नॉन टेक्निकल वाला पार्ट जो उसको लेकर के, तो वो स्टूडेंट्स जो है हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जो है जुड़ सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को जो है और बेटर और अच्छी जो है कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप सभी को हम कहना चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल्स में जो है शेयर करें, क्योंकि हम अपने यूट्यूब चैनल पे जो है मैकेनिकल और इसके अलाइड ब्रांचेस के लिए जो है आपका थ्योरी से रिलेटेड, आपका ऑन कैंपस ऑफ कैंपस से रिलेटेड, आपका गवर्नमेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड वीडियोज़ जो है अपने यूट्यूब चैनल पर हम लाते रहते हैं। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आज जो हम आपके सामने बात करने जा रहे हैं जिस कंपनी का जो technical interview, H R interview का Selection Criteria, उस कंपनी का नाम है bridgestone. तो Bridgestone India private limited company का जो है हम आज आपके सामने जो उनका जो Selection Criteria है, जो कैंपस प्लेसमेंट है, उसके बारे में जो है हम आज बात करने जा रहे हैं। और bridgestone एक्चुअल में एक इंटरनेशनल कंपनी है और bridgestone जो कंपनी है उसके पूरे वर्ल्ड में जो है उसका जो है मतलब जगह जगह जो इसके हेडक्वार्टर्स हैं और इनके जो है प्लांट्स हैं, यूनिट्स हैं। और bridgestone एक्चुअली में देखा है तो जो इसकी मेन जो ऑर्गेनाइजेशन है वो आपका जापान में है और जापान से जो है आज पूरे वर्ल्ड में जो है bridgestone जो है अपने टायर्स वगैरह और प्रोडक्ट्स वगैरह को जो है सप्लाई करती है। और हर कंट्री में जो है इन्होंने अपने जो है हेडक्वार्टर्स और आपका जो है यूनिट्स, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स आपका और वेयर हाउसेज वगैरह जो है बनाए हुए हैं। तो आज जो हम Bridgestone India private limited company के बारे में जो है बात करने जा रहे हैं, उनका जो Selection Criteria, उनके टेक्निकल इंटरव्यू में क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं।
और उनके एच आर इंटरव्यू में जो है क्या क्या क्वेश्चन जो हैं पूछे जा चुके हैं। तो bridgestone को अगर आप अप्लाई करना चाहें अगर आप तो अप्लाई कर सकते हैं। Bridgestone ग्लोबल वाली जो वेबसाइट पे उस पर आप जा सकते हैं, तो वहाँ पर आपको करियर का ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर आप जो Bridgestone India private limited company वाले उस पर भी जा सकते हैं, तो वहाँ पर आपको जो करियर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जो Bridgestone की यूनिट्स हैं, जैसे आपका Bridgestone ग्लोबल तो मेन हो गया आपका पूरे वर्ल्ड का है उसमें, और वहाँ पर जाकर आप अपनी कंट्री को चूज़ करके जो एशिया में एशिया में इंडिया को चूज़ करके वहाँ पर अगर जॉब वगैरह है तो उसमें आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको यूनिट के हिसाब से जाना हो, जैसे आपका Bridgestone India private limited company है, तो ये जो है आपका इसका जो प्लांट है आपका चकन पुणे में मिल जाएगा, खेड़ा में मिल जाएगा, पीतमपुर जो आपका मध्य प्रदेश है वहाँ पर मिल जाएगा, खेड़ा आपका मध्य प्रदेश में है आपका, तो वहाँ पर आपको जिसका प्लांट मिल जाएगा। और मानेसर में भी जो इनका जो प्लांट है आपका Bridgestone India automotive products private limited करके है, तो मानेसर में भी इनको जो उनका प्लांट है तो उनकी जो साइट है वहाँ पर भी करियर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो बाकी जो है Bridgestone में जब कॉलेज के थ्रू अप्लाई करवाया जाता है तो वहाँ पर जो फिर आपका ऑन कैंपस प्लेसमेंट कंपनी लेती है और आपका ऑफ कैंपस प्लेसमेंट भी होता है, और आपका एक्सपीरियंस बेस भी जो है कंपनी जो है कैंडिडेट्स को जो है हायर करती है। ओके, तो अब हम बात करेंगे इसमें सबसे पहले जो है Selection Criteria को लेकर के। तो Bridgestone कंपनी में अगर हम बात करें आपका ऑन कैंपस को लेकर के, तो यहाँ सबसे पहले जो हमने बात की है आपका ऑन कैंपस प्लेसमेंट को लेकर के, तो ऑन कैंपस प्लेसमेंट में जो है आपका चार ये क्राइटेरिया होता है। इससे पहले का जो आपका एक राउंड होता है शॉर्ट लिस्टिंग का, वो कंपनी जो है जब कॉलेज से अपने यहाँ डाटा वगैरह मंगवाती है, तो मतलब रिज्यूम्स मंगाती है स्टूडेंट्स के, तो हाँ वो उनका क्राइटेरिया रहता है, वहाँ पर वो शॉर्ट लिस्ट कर लेते हैं स्टूडेंट्स को। जो स्टूडेंट्स शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं उसके बाद की जो राउंड है वो आपके सामने है। ये फोर राउंड जो है कंपनी फॉलो करती है ऑन कैंपस में। सबसे पहले रिटन टेस्ट होता है, और रिटन टेस्ट में जो आपका जो नॉन टेक्निकल है आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड वगैरह हो गया, ठीक है ना, आपका एप्टीट्यूड टेस्ट जिसे हम कह सकते हैं, इसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गया, आपका लॉजिकल रीजनिंग हो गया, ठीक है ना, वर्बल नॉन वर्बल सीरीज हो गई, आपका इंग्लिश ग्रामर वगैरह हो गई, तो वो नॉन टेक्निकल प्लस में आपका टेक्निकल वाला जो है, ठीक है ना, इसको लेकर के एक रिटन टेस्ट वो कंडक्ट करते हैं, ठीक है ना। और उसके बाद जो बच्चे उसको एक तरह से एलिमिनेशन राउंड है जिसको क्वालिफाई कर लेते हैं, फिर वो नेक्स्ट स्टेप जी डी के लिए चले जाते हैं। और जी डी में जो है उनका एक ग्रुप डिस्कशन होता है। तो अगर आपको जो राउंड वन के लिए वीडियो देखनी है कि रिटन टेस्ट की प्रिपरेशन कैसे करनी है, तो ऊपर जो है आपको ये आई बटन पे आप जा सकते हैं, तो आपको यहाँ पर इसको लेकर के वीडियो मिल जाएगी कि रिटन टेस्ट के लिए प्रिपरेशन आपको कैसे करनी चाहिए। ये हमने ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पे ये वीडियो डाली हुई है, तो आप उसके हिसाब से भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। सेकंड ग्रुप डिस्कशन जो होगा कंपनी का, उसमें क्या क्राइटेरिया होता है, क्या राउंड्स रहते हैं, उसमें सिलेक्शन को लेके जो इंटरव्यू होता है क्या क्या पॉइंट्स को वो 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 देखते हैं कैंडिडेट के अंदर क्या क्या पॉइंट्स होने चाहिए, तो उसको लेकर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है। तो आप जो है ऊपर आई बटन पे जाके क्लिक कर सकते हैं, आपको वहाँ पर वीडियो मिल जाएगी, तो आप उसको देख सकते हैं और दोनों टॉपिक की प्रिपरेशन आप कर सकते हैं। और रिटन टेस्ट को लेकर के और आपका जीडी को लेकर जो है जो लिंक है मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप वहां पर जाकर के भी इस वीडियो को आप देख सकते हैं, इन दोनों वीडियोस को कि रिटन टेस्ट के लिए कैसे प्रिपरेशन करनी है, जीडी को लेकर कैसे प्रिपरेशन आपको करनी चाहिए और जीडी में किन पॉइंट्स को लेकर के सिलेक्शन किया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो बच्चे जीडी को, ये भी एक तरह का एलिमिनेशन राउंड है, जीडी वाला जो राउंड है, जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं वो फिर आपका technical interview के लिए जाते हैं और उसके बाद जो है फाइनली मैक्सिमम बच्चे जो है technical interview में जो सेलेक्ट ही होते हैं। एच आर राउंड में जो है एक आध कोई केस अगर लगता है तो अदरवाइज मैक्सिमम को सेलेक्ट करके कर ही लिया जाता है। तो एच आर राउंड फिर आपका लास्ट राउंड रहता है। तो ये तो आपका था ऑन कैंपस के हिसाब से कि अगर on campus on campus placement अगर आपका होना है तो उसमें आपको ये इन प्रोसेस से जो है आपको वो निकलना पड़ेगा जॉब के लिए। ओके, अब बात करते हैं ऑफ कैंपस प्लेसमेंट। अब ऑफ कैंपस प्लेसमेंट में जब कॉलेज का कैंपस प्लेसमेंट आपको नहीं मिला तो उसके बाद जो है फिर आप ऑफ कैंपस में या तो कंपनी की वेबसाइट पर जाके अप्लाई करेंगे या फिर किसी जो है जो कंसल्टेंसीज वगैरह होती हैं उनके थ्रू आप जाके अप्लाई करेंगे। सबसे पहले क्या होगा, आप रेज्यूम वहाँ फॉरवर्ड करेंगे तो आपका रेज्यूम को सबसे पहला राउंड ये कि रेज्यूम शॉर्टलिस्ट होगा आपका, ठीक है ना। तो जो जिन स्टूडेंट्स का रेज्यूम शॉर्टलिस्ट हो जाएगा तो उनको कंपनी फिर अपने यहाँ या तो बुला करके या फिर एक C B T computer based test जैसे भी उनको लेना है उससे कंडक्ट करेंगे। फिर वो आपका राउंड होगा, राउंड टू रिटन टेस्ट, जिसमें कि टेक्निकल नॉन टेक्निकल होगा, वो आप एक तरह का एलिमिनेशन राउंड है। तो पहला भी आपका एक तरह से एलिमिनेशन राउंड है, क्योंकि उन्होंने अगर नंबर ऑफ सीरीज ज़्यादा है तो पहले वहाँ शॉर्टलिस्ट कर लेंगे, तो जो बच्चे वहाँ सेलेक्ट होंगे फिर राउंड टू में जो है उनका टेस्ट होगा, फिर ये भी एलिमिनेशन राउंड है, यहाँ जो बच्चे सेलेक्ट होंगे फिर उनको जो है कंपनी technical एच आर इंटरव्यू के लिए जो है अपने यहाँ पर बुलाएगी। फिर आपको कंपनी में जाकर के जो टेक्निकल और एच आर इंटरव्यू वहाँ पर देना होगा उनके ट्रेनिंग प्लेसमेंट सेल में जाकर के। ओके, चलिए इसके बाद अगर हम बात करते हैं एक्सपीरियंस कैंडिडेट, मतलब एक्सपीरियंस का मतलब कि जिनको पहले से काफ़ी एक्सपीरियंस है, चार साल का, तीन साल का, दो साल का, और वो जो है किसी कंपनी में काम कर रहे थे, तो वो उस कंपनी को छोड़ के अगर जो है BRIDGESTONE में आते हैं तो उनके लिए क्या क्राइटेरिया रहता है। उनके लिए ये रहता है कि उनका पहले तो रेज्यूम कंपनी शॉर्टलिस्ट करती है कि ठीक है हमको ज़रूरत है इसमें इस, इस टाइप के पर्सन की जिनको की नॉलेज है, तो पहले एज अपने हिसाब से कंपनी सेलेक्ट करती है। उसके बाद जो है सेकंड राउंड उनका टेक्निकल इंटरव्यू होता है, और जब वो राउंड क्लियर होता है उसको एक और टेक्निकल राउंड वो लेते हैं जिसमें कि काफ़ी अच्छे से उसमें इंटरव्यू होता है टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर, उनके एक्सपीरियंस को लेकर के, ठीक है ना। वो एक तरीके से फाइनल राउंड होता है जिसमें कि उनकी कंपनी में क्या क्या वहाँ के उनके एक्सपीरियंस रहे हैं उसको लेकर के काफ़ी डिस्कशन होता है, ठीक है ना। तो इसमें सीनियर फैकल्टी वगैरह, सीनियर हेड वगैरह भी रहते हैं वहाँ पर जो कि उसको कंडक्ट करते हैं। और उसके बाद जो है जब उनका लगता है कि हाँ एवरीथिंग is okay, उसके बाद फिर उनका जो है एच आर इंटरव्यू होता है। तो ये जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट वाला जो है इसमें नंबर ऑफ ग्रुप्स में भी वो स्टूडेंट्स को हायर कर लेते हैं Selection Criteria के लिए, या फिर इंडिविजुअल भी वो बुला लेते हैं। तो ये डिपेंड करता है एक्सपीरियंस के हिसाब से, वो किस हिसाब से हायर करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया ऑन कैंपस को लेकर के, ऑफ कैंपस को लेकर के और आपका जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट को लेकर के। ओके, तो आपको जो है अपनी प्रिपरेशन कैसे करनी है तो उसके लिए हम वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं, प्रिपरेशन को बेटर आप कर सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं आगे, अपना जो टेक्निकल राउंड है उसकी हम बात कर लेते हैं कि टेक्निकल राउंड में जो है किस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जा चुके हैं अभी तक आपका Bridgestone कंपनी में। Bridgestone ग्लोबल आप कह लीजिए, Bridgestone India private limited company आप कह लीजिए, क्योंकि हम इंडिया में जो इसके प्लांट्स हैं उनको लेकर के हम बात कर रहे हैं, और Bridgestone India automotive product private limited भी आप कह सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सभी Bridgestone ग्लोबल के ही सब यूनिट्स हैं जो कि इंडिया में हैं। हालांकि Bridgestone ग्लोबल तो पूरे वर्ल्ड का उनकी वेबसाइट है, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं, तो उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। उसमें आपको जो है कंट्री वाइज जाना पड़ेगा, एशिया में इंडिया आता है तो वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं, या फिर आप इंडिविजुअल जो है जो इनकी यूनिट्स हैं आप इन पर भी जा सकते हैं और वहाँ पर भी जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं टेक्निकल इंटरव्यू की। तो इसमें सबसे पहला तो क्वेश्चन यही है कि tell me about yourself. ये क्वेश्चन तो आपसे होने ही वाला है हर जगह, आप किसी भी आप कंपनी में चले जाइए, क्योंकि पहला जो आपका क्वेश्चन है वो इसलिए पुटअप होगा क्योंकि फर्स्ट टाइम आप इंटरव्यूअर के सामने होंगे और इंटरव्यू इंटरव्यू जो आपके सामने होंगे तो वहीं से स्टार्ट करेंगे tell me about yourself. और मैं आपको पहले भी बोल चुका हूँ कि आप इस क्वेश्चन को इतने अच्छे से तैयार कर लें जिसमें कि आप अपने नाम से स्टार्ट करें, अपनी स्कूलिंग जो लाइफ है उसको आप वहाँ बताएं, अपनी कॉलेज की जो जर्नी उसको आप वहाँ पर बताएं उनको, that's all. Okay, क्योंकि टेक्निकल इंटरव्यू में इतना ही चल आपको बताना है। एच आर में वो अगर डिटेल में जाना चाहते हैं तो वहाँ अलग बात है, लेकिन टेक्निकल में सफिशिएंट है कि आप वहाँ पर सिर्फ अपना नाम, अपनी स्कूलिंग जो परसेंटेज रही है उनको और अपनी जो कॉलेज लाइफ की जो परसेंटेज आपकी है उसको आप वहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। साथ में एडिशनल जो आपने किया उसको आप बता सकते हैं, ठीक है ना, क्वालिफिकेशन में। चलिए इसके बाद second question, what do you mean by relative velocity. ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि रिलेटिव वेलोसिटी से आप क्या समझ सकते हैं। इसको ऐसे ही पूछा जा सकता है डिफाइन रिलेटिव वेलोसिटी, या फिर आपके what is relative velocity. तो एक ही क्वेश्चन को अलग अलग तरीके से पूछा जा सकता है, तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ। तो क्वेश्चन पूछा चुका है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि what do you mean by relative velocity, relative velocity से आप क्या समझते हैं। ओके, एंड सेकंड क्वेश्चन जो uh, पूछा गया था आपका, ये था आपका पहला क्वेश्चन, तो सेकंड क्वेश्चन रिलेटिव वेलोसिटी हो गया। थर्ड क्वेश्चन जो पूछा जा चुका है वो आपका what is the working of worm wheel, जो आपके गियर से क्वेश्चन पूछा आपका, थ्योरी ऑफ मशीन से आप कह लीजिए, या फिर आप इसको आप जो है मैन्युफैक्चरिंग साइंस से आप कह सकते हैं। तो जो आपका गियर है उसमें जो वॉर्म गियर है या वॉर्म व्हील आप कह लीजिए, उसकी वर्किंग जो है वो कैसे काम करता है वॉर्म व्हील।
तो what is the working of worm wheel, ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका एक टेक्निकल रेस्पॉन्स आपको देना है। एंड जो अगला क्वेश्चन जो पूछा जा चुका है वो आपका what is the function of differential in vehicle, ये आपका ऑटोमोबाइल आईसी इंजन से क्वेश्चन है कि जो डिफरेंशियल है आपका, जो डिफरेंशियल पूरा बॉक्स होता है आपका, वो व्हीकल में उसका क्या फंक्शन होता है, डिफरेंशियल का डिफरेंशियल कहाँ लगा होता है आपको लोकेशन भी पता होनी चाहिए, और डिफरेंशियल का क्या मेन फंक्शन होता है, उसका क्या वर्क होता है वो आपको पता होना चाहिए। इवन कि आप उसका ब्लॉक डायग्राम भी आपको आना चाहिए। कहीं आपसे कहीं पर कहीं और क्वेश्चन पूछा सकता है कि डिफरेंशियल का ब्लॉक डायग्राम कैसा कैसे बनाया जाता है, तो आप बता सको डिफरेंशियल में कौन कौन से पार्ट्स होते हैं डिफरेंशियल के अंदर, तो जो जो उसमें लगे हुए हैं कंपोनेंट्स उन सबके नाम आपको पता होने चाहिए। Next question, why tyres are in black colour, जो टायर होते हैं वो ब्लैक कलर के ही क्यों होते हैं? तो ये क्वेश्चन जो है uh, पूछा जा चुका है पहले कि जो टायर्स होते हैं वो ब्लैक कलर के क्यों होते हैं, रेड कलर के या ग्रे कलर के या येलो कलर के या अदर किसी कलर के जो है क्यों नहीं होते हैं। तो ये आपको इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है उसमें आपका what are the types of chassis, chassis जो हैं आपका कितने टाइप्स की होती हैं, तो आपको टाइप्स ऑफ चेसिस यहाँ पर बतानी है। चेसिस को एक्सप्लेन नहीं करना है, यहाँ पर टाइप्स पूछी हैं आपको, जितना क्वेश्चन पूछा जाए उतना ही आपको जवाब देना है। तो टाइप्स ऑफ चेसिस मतलब जितनी भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ चेसिस हैं वो आपको बतानी है। Next question, what do you know about the caster and camber. Caster camber आपका जो है, जो हमारा स्टीयरिंग जो होता है उसमें जो कास्टर एंड कैम्बर जो हमारे लगे होते हैं आपके फ्रंट एक्सल में, तो कास्टर और कैम्बर को लेकर के पूछा गया है कि इससे आप क्या समझते हैं, कास्टर कैम्बर का क्या फंक्शन होता है, उसे आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे। तो यहाँ पर जो है आपको डिफाइन करना है कास्टर एंड कैम्बर के बारे में। Okay, next question, what is seven Q C tool, जो आपके सेवन क्यूसी टूल से क्या अभिप्राय है या सेवन क्यूसी टूल क्या है, तो डिफाइन करना है यहाँ पर सेवन क्यूसी टूल को, लिस्ट को नहीं बताना उसकी कि सेवन क्यूसी टूल कौन कौन से होते हैं, नहीं, सेवन क्यूसी टूल एक्चुअल में है क्या, डिफाइन करना है इसको यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद जो क्वेश्चन पूछा चुका है उसमें list out the seven Q C tool. अब जो सेवन जो क्वालिटी टूल है वो कौन कौन से, उनकी number one, number two, number three, उनकी जो लिस्टिंग है वो आपको बतानी है वन टू सेवन। तो यहाँ पर आपको उनकी सीरीज में उनको बताना है one two seven seven Q C tool को, तो यहाँ पर आपने उसको फिर बताना है डिटेल में। पहला जो क्वेश्चन था उसमें आपको डिफाइन करना सेवन क्यूसी टूल को, ठीक है। और सेकंड जो उसमें अगेन जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया उससे रिलेटेड पूछा गया है, जिसमें सेवन क्यूसी टूल जो है तो नंबर ऑफ टूल जो है वन टू सेवन, उनको वन बाय वन बताना है।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा जा चुका है उसमें आपका what do understand by total quality management, T Q M. Total quality management से आप क्या समझते हैं? तो ये क्वेश्चन जो पूछा जा चुका है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का, ये आपका इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया what is S Q C, statistical quality control. तो स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल क्या है आपका, उसको डिफाइन करना है, उसको स्टैंडर्ड फॉर्म भी पूछ सकते हैं कि एस क्यू सी किसे कहते हैं, इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल, और उसको फिर डिफाइन करना है आपको चीज़ें, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है वो आपका है what is O E E. O E E क्या होता है? तो ओ ई की फुल फॉर्म तो आपका ओवरऑल इक्विपमेंट इफेक्टिवनेस है, ठीक है ना, overall equipment effectiveness, O E E, overall equipment effectiveness. Okay, next question जो पूछा गया आपका फाइनल ईयर का जो आपका प्रोजेक्ट रहा है, जो कि आपने डिप्लोमा में या बीटेक में जो भी आपने प्रोजेक्ट किया है उसको लिए क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्या क्या क्वेश्चंस प्रोजेक्ट से जो इंटरव्यू पूछे जाते हैं, तो ऊपर आई बटन पे आप जाएंगे तो आपको जो है लिंक दिखाई देगा, तो आप इस लिंक पे क्लिक करके जो है आप वीडियो को आप देख सकते हैं, ठीक है। और अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो वहाँ पर भी जो है आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर भी जो है प्रोजेक्ट से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन इंटरव्यू पूछे जाते हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं और अपनी जो है प्रिपरेशन को आप बेटर कर सकते हैं। ओके, इसके बाद जो है इंटर्नशिप ट्रेनिंग को लेकर के क्वेश्चन पूछेंगे, तो इंटर्नशिप ट्रेनिंग को लेकर भी हमने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया है कि इंटरव्यू में जो इंटर्नशिप ट्रेनिंग से क्या है क्वेश्चन से पूछे जाते हैं, तो ऊपर आई बटन पे जाके आप क्लिक कर सकते हैं, वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं, या फिर इस वीडियो के आप डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो वहाँ पर भी जो है आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर भी जाकर के आप जो इस वीडियो के लिंक पे जाकर देखते हैं देख सकते हैं कि इंटर्नशिप में जो है क्या क्या क्वेश्चन जो है आपका इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। ओके, इसके साथ साथ मैं एक बात और आपको बताना चाहूँगा कि इंटर्नशिप के साथ वो हमने जो है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, आपकी जो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग है जो आपने डिप्लोमा के बाद या बीटेक के बाद आपने क्योंकि डिप्लोमा के बाद आपने फोर वीक की की होगी और बीटेक में रहते हुए जो है मतलब डिप्लोमा के जब ड्यूरेशन में आप डिप्लोमा कर रहे होंगे तो आफ्टर फोर्थ सेमेस्टर आपने फोर वीक की ट्रेनिंग की होगी, और अगर डिग्री में है तो आफ्टर सिक्स सेमेस्टर आपने जो है सिक्स वीक की या फिर एट वीक की जो है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की होगी। तो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग से भी जो इंटरव्यू में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसका भी जो है हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, तो ऊपर आई बटन पे जो जा कर के आप या तो यहाँ से क्लिक करके आप जा सकते हो इस वीडियो पे, या फिर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक मिल जाएगा। आप इंडस्ट्रियल जो आपने आपने ट्रेनिंग की है तो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग से क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपका इंटरव्यू में, उसको भी आप अच्छे से जो है प्रिपेयर कर सकते हैं। ओके, चलिए इसके बाद what is lean manufacturing, अगला क्वेश्चन पूछा है कि लीन मैन्युफैक्चरिंग किसे कहते हैं। तो लीन मैन्युफैक्चरिंग किसे कहते हैं, आपको इसमें डिफाइन करना है लीन मैन्युफैक्चरिंग को। इसके बाद जो क्वेश्चन पूछा गया what is five S techniques, जो फाइव एस टेक्निक्स हैं वो क्या है उसको पहले डिफाइन करना है फाइव एस टेक्निक को। उसके बाद फाइव एस टेक्निक कौन कौन सी हैं आपको फिर उन पांचों टेक्निक्स के जो है नाम जो है बता रहे और उन टेक्निक्स के जो नाम है उन सब उनको एक्सप्लेन भी करना है अगर वो उसमें आगे फर्दर क्वेश्चन करते हैं। अदरवाइज पूछते हैं what is five S techniques, तो बस फाइव एस टेक्निक्स को आपने डिफाइन करना है और उसमें one to five S techniques जो है उनको आपने बता देना कि ये फाइव एस टेक्निक्स होती हैं। ओके, अगर उसमें एक्सप्लेन करने के लिए बोलते हो तो एक्सप्लेन कर, अदरवाइज ये क्वेश्चन जो पूछा गया कि what is five S techniques. Okay, तो ये थी आपका टेक्निकल इंटरव्यू को लेकर क्वेश्चंस। अब बात करते हैं आपका एचआर इंटरव्यू की। जो एचआर इंटरव्यू में किस टाइप के क्वेश्चन जो है पूछे जा चुके हैं तो वो हम आपके सामने रख रहे हैं। सबसे पहले tell me about yourself. अब यहाँ पर जो है जब आप एचआर इंटरव्यू के सामने तो आपको जो है अच्छे से एक्सप्लेन करके बताना है अपने बारे में, ठीक है ना, डिटेल में आपको बताना है। ओके, इसके बाद जो अगला question what is your family background, तो ये क्वेश्चन पुटअप हो चुका है। तो फैमिली बैकग्राउंड को लेकर के आपको बताना है, जो भी आप फैमिली बैकग्राउंड, फादर क्या करते हैं, मदर क्या करते हैं, अगर आपके ब्रदर सिस्टर्स वगैरह हैं तो वो क्या करते हैं, तो सबका जो है आपको बताना है डिटेल अपनी फैमिली के बारे में। उसके बाद what are your strength and weakness, आपकी क्या स्ट्रेंथ है, आपकी क्या वीकनेस है, ये आप अच्छे से रेडी के लिए। क्वेश्चन तो फिक्स हैं, क्वेश्चन इस टाइप के पूछे जाते हैं, तो अपनी स्ट्रेंथ आपको पता होनी चाहिए, साथ में वीकनेस भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो आप जो एक अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को हमेशा लिख के रखें और ओके। और उसके बाद how will you reduce rejection in production, आप प्रोडक्शन में जो है जो रिजेक्शन है उसको कैसे आप रिड्यूस कर सकते हैं, कैसे आप प्रोडक्शन में जो है रिजेक्शन को घटा सकते हैं, उसके लिए क्या आपके पास पॉइंट्स हैं, तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप इसका रिप्लाई कर सकते हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कि आपके पॉइंट ऑफ व्यू से प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में प्रोडक्शन में रिजेक्शन को कैसे घटाया जा सकता है। उसमें next question, how will you establish and improve quality of the product, आप जो है कैसे इस्टेब्लिश करेंगे और इम्प्रूव करेंगे किसी प्रोडक्ट की क्वालिटी को। तो ये क्वेश्चन जो है पूछा गया है क्वालिटी से लेकर के कि आ, किसी प्रोडक्ट की क्वालिटी को कैसे हम एस्टेब्लिश और इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। And next question, what is balance sheet, balance sheet किसे कहते हैं, तो पता होना चाहिए बैलेंस शीट क्या होती है, इसके बारे में थोड़ा सा आप पढ़िए, तो बैलेंस शीट को लेकर के। ओके।
ये आपका प्रोडक्शन से है क्वेश्चन, ठीक है, balance sheet. And next question, what to do job allocation and man mapping for line balancing. तो आप जो है जॉब एलोकेशन और मैन मैपिंग कैसे करेंगे लाइन बैलेंसिंग के लिए। तो एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जो जॉब एलोकेशन और मैन मैपिंग जो है लाइन बैलेंसिंग के लिए जॉब एलोकेशन और मैन मैपिंग जो है वो कैसे की जाती है, तो उसके बारे में जो भी आपको आइडिया है तो आप उसको बता सकते हैं। इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग से क्वेश्चन है कि लाइन बैलेंसिंग के लिए जॉब एलोकेशन और आपका मैन मैपिंग जो है वो कैसे की जाती है, तो ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है पहले। उसके बाद नेक्स्ट वाई Bridgestone, Bridgestone ही क्यों, तो बताना है आपको BRIDGESTONE जो है क्यों आप ज्वाइन करना चाहते हैं, क्या उसके बेनिफिट्स हैं, आपको क्या लगता है BRIDGESTONE आपको ज्वाइन करनी चाहिए, तो आपको बताना है इसमें। And next question, what do you know about the company, आप कंपनी के बारे में क्या जानते हैं, तो आपको बताना है BRIDGESTONE कंपनी के बारे में। तो मैंने पहले भी आपको कहा क्या किसी भी कंपनी में अगर इंटरव्यू के लिए आप जा रहे हैं या ऑन कैंपस ऑफ कैंपस जो भी है, तो आप जो है उस कंपनी के बारे में उसकी प्रोफाइल उसकी समरी जरूर पढ़ के जाएं कि वो कंपनी क्या है, क्या बनाती है, कैसे बनाती है, क्या क्या प्रोडक्ट्स बनाती है, तो वो आप ज़रूर पढ़ के जाएँ। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो what do you want to do work for Bridgestone, आप BRIDGESTONE के लिए क्यों काम करना चाहते हैं, तो अपना जो भी आपको लगता है कि ये रेस्पॉन्स मुझे देना है वहाँ पर, तो आप ये रेस्पॉन्स दे सकते हैं। ये क्वेश्चन जो है लास्ट टाइम पूछे जा चुके हैं कि BRIDGESTONE में आप क्यों वर्क करना चाहते हैं, what do you want to work for Bridgestone, या BRIDGESTONE के लिए आप क्यों काम करना चाहते हैं। तो ये आपको ये क्वेश्चंस मैंने बताए हैं एच आर के। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्वेश्चन थे एच आर के जो मैंने आपके सामने रखे। इससे पहले टेक्निकल इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछेंगे वो मैंने आपके सामने रखे, उसके बाद एच आर इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पुट हुए हैं वो हमने आपके सामने रखे, ठीक है। अब कुछ एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताना है कि कुछ ई बुक्स जो है हमारे द्वारा लिखी गई हैं आपकी कैंपस प्लेसमेंट को लेकर के, ऑफ कैंपस प्लेसमेंट को लेकर के, या फिर किसी भी आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उसको लेकर के। तो आप ये जो ई बुक्स हैं ये आपको जो है अमेज़न पे मिल जाएंगी, आप इनको अमेज़न से ले सकते हैं। उसमें सबसे पहले बुक आपका mechanical companies technical interview questions with explanation e book है, जिसमें कि आपका हंड्रेड क्वेश्चंस हैं, जिसमें कि हमने उन क्वेश्चंस को रखा है कि जो क्वेश्चंस कंपनीज ने जो है टेक्निकल इंटरव्यू में पूछे हैं कैंडिडेट से और उनको हमने आंसर भी किया है। तो इस ई बुक को आप ले सकते हैं, ये अमेज़न पे अवेलेबल है। इसके साथ साथ जो है D R D O technical interview question with explanation e book है, जो आपके बीटेक के स्टूडेंट जो हैं डी आर डी ओ में साइंटिस्ट बी के लिए अप्लाई करते हैं, तो साइंटिस्ट बी के रिटन टेस्ट के बाद जो उनका इंटरव्यू होता है उसमें जो क्या क्या क्वेश्चंस पुटअप हुए हैं अभी तक, हमने उन क्वेश्चंस को रखा है और उनके आंसर्स हमने किए हैं। तो वहाँ पर जो इंटरव्यू होता है आपका साइंटिस्ट में, वो आपका सब्जेक्टिव नॉलेज पे ही होता है, क्योंकि फ्रेशर के बाद बच्चे अप्लाई करते हैं साइंटिस्ट बी के लिए और फिर बच्चे टेक्निकल इंटरव्यू के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर उनसे आपका फ्लूइड मैकेनिक्स, थर्मल इंजीनियरिंग, आपका theory of machine, machine design, machine drawing, आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, आपका मटेरियल साइंस मेटलर्जी, ठीक है ना, और आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग, आपका मशीन ड्राइंग, ठीक है, कैड कैम, तो उनसे क्वेश्चंस पुटअप हुए हुए हैं। तो वो सभी क्वेश्चन जो है हमने इस ई बुक में रखे हैं। टोटल थ्री हंड्रेड क्वेश्चंस हैं जिनको आप जो है प्रिपेयर कर सकते हैं और अपनी जो है इंटरव्यू की आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो इंटरव्यू में कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है, तो जो बच्चे भी कॉलेज कैंपस या ऑफ कैंपस में हैं वो भी इस ई बुक को ले सकते हैं, इसके थ्रू जो अपनी प्रिपरेशन को और बेटर कर सकते हैं। तो जो पहली वाली जो बुक है उसमें हंड्रेड क्वेश्चन है जो कि आपका प्राइवेट कंपनीज कैंपस प्लेसमेंट में पूछे क्वेश्चन हैं, और इसमें जो आपका डी आर डी ओ में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं साइंटिस्ट बी में आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड वो क्वेश्चन हमने इसमें दिए हैं जो कि आंसर्स के साथ में हैं। इसके साथ साथ आप मशीन डिज़ाइन की ये बुक ले सकते हैं जिस जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम प्रिपरेशन को लेकर के, इसमें टोटल जो six hundred M C questions हैं जो कि आपको आपकी प्रिपरेशन में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो ये ई बुक भी आपको अमेजोन पे मिल जाएगी। तो चाहे आप डिप्लोमा से हो चाहे आप बीटेक से हो, आप इस बुक को ले सकते हैं। इसमें total six hundred M C question जो कि आपकी प्रिपरेशन में आपको हेल्प करेंगे। इसके साथ आप थ्योरी ऑफ मशीन की जो ई बुक है ये भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए अमेजोन पे अवेलेबल है। इसमें आपका फाइव हंड्रेड क्वेश्चन हैं, तो आप इसी बुक को ले सकते हैं और प्रिपरेशन को और बेटर आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो है हाइड्रोलिक एंड हाइड्रोलिक मशीन या फिर फ्लूइड मैकेनिक्स कह सकते हैं, वॉल्यूम वन इसकी है, जो हमने फ्लूइड मशीनरी वाले पार्ट को अलग किया हुआ है। तो वो जब ई बुक को हम लिखेंगे तो लिख लेंगे, उसके बाद जो जब वो आएगी तो आपके सामने अमेजोन पे अवेलेबल होगी। अभी उसका वॉल्यूम वन है, वॉल्यूम वन में जो है हमने आपका इंट्रोडक्शन, आपका प्रेशर एंड इट्स मेजरमेंट्स आपका दिया हुआ है, साथ में आपका फ्लूइड फ्लो दिया हुआ है, ठीक है। उसके साथ साथ आपका जो है आपका वेंचुरीमीटर, बर्नौलीज वगैरह इनकी थ्योरी, इसके साथ साथ जो उनके जो है टॉपिक वाइज उनके जो है एम सी क्वेश्चन हमने इस ई बुक में दिए हुए हैं। तो आप इस ई बुक को लेकर के अपने फ्लूइड मैकेनिक्स का सब्जेक्ट है उसकी प्रिपरेशन बेटर कर सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको लेकर के हमने ई बुक लिखी है। इसके साथ साथ असिस्टेंट मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की जो आपका बुक है, जो बच्चे मैकेनिकल ऑटोमोबाइल से ऑल ओवर इंडिया में जहाँ से भी उनके एक अपनी स्टेट में जो है उन्होंने assistant motor vehicle inspector exam के लिए अप्लाई किया हुआ है, तो वो लोग इस बुक को ले सकते हैं। इसमें हमने असिस्टेंट मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर के जो प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हमने इसी बुक में दिए हुए हैं, तो आप उसको देख देख के प्रिपरेशन कर सकते हैं और देख के अपनी एग्जाम प्रिपरेशन को और बेटर आप कर सकते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन लास्ट ईयर पूछे जा चुके हैं उनके देख करके। ओके, तो इसके साथ साथ जो है आपका कोलकाता म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सब असिस्टेंट इंजीनियर मैकेनिकल की जो एग्जाम प्रिपरेशन ये बुक लिखी गई है, ये भी अमेजोन पे अवेलेबल है, इसको भी आप ले सकते हैं। और मैं H P C L maintenance technician की ये बुक भी अवेलेबल है। आपका H P C L boiler technician की जो एग्जाम प्रिपरेशन ये बुक अमेजोन पे अवेलेबल है। उसका how to preparation for getting your dream job, तो आपको जो है अपने ड्रीम जॉब को पाने की तैयारी कैसे करनी चाहिए उसको लेकर के जो उसकी इंग्लिश एडिशन में और उसका जो हिंदी एडिशन है दोनों में जो है ये बुक अमेजोन पे अवेलेबल है।
तो स्टूडेंट्स, ये सारी जो ई बुक्स हैं ये अमेज़ॉन पे अवेलेबल है, जो कि आपकी प्रिपरेशन में आपको काफ़ी हेल्प कर सकती हैं। तो आप इन ई बुक्स को लेकर के है अपनी प्रिपरेशन को और बेटर आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो है आप हमारे यूट्यूब चैनल पे अगर जाएंगे तो वहाँ पर जो नंबर ऑफ वीडियोस की जो सीरीज़ है उसमें आप देखेंगे, उसमें हमने बताया हुआ है कि आपको अपने रिटन टेस्ट की प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए, जी डी की प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए, आपका अपने प्रोजेक्ट से रिलेटेड इंटरव्यू में क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपकी इंटर्नशिप ट्रेनिंग से रिलेटेड इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपकी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग को लेकर के इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना। आपको जो है क्या नाम है इंटरव्यू के लिए कैसे आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो हमने छः सात वीडियो इन्हीं टॉपिक्स के ऊपर बनाई हुई है, तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। इसके साथ साथ हमारे यूट्यूब चैनल पे जो आपको more than thirty five plus companies के जो है इंटरव्यू मिल जाएंगे, जो कि मैकेनिकल उसके अलाइड ब्रांचेस की और कंपनीज हैं। आप उन वीडियोस इंटरव्यू की वीडियोस को देख सकते हैं और आइडिया लगा सकते हैं किस किस सब्जेक्ट से क्या क्या टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या पूछे गए हैं, जिससे कि आप अपने आने वाले ऑन कैंपस ऑफ कैंपस की जो है प्रिपरेशन आप अच्छे से कर सकें। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक या किसी दूसरी कंपनी के मैकेनिकल कोर कंपनी के इंटरव्यू के साथ में। Okay, thank you.